हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। UP स्वास्थ्य विभाग 2023। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग में बहुत ही ज़बरदस्त भर्ती लेकर आ चुका हूं। जी हां, उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग में विशेषज्ञ एमबीबीएस डॉक्टर की वैकेंसी आ चुकी है। 872 पदों पर इसका Full Notification आ चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 10 अगस्त के डेट में यह Full Notification कार्यालय महानिदेशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं उत्तर प्रदेश से जारी की गई है। सबसे अच्छी बात दोस्तों, ऑनलाइन शुरू हो चुका है और आप लोग जो हैं 25 अगस्त तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, सबसे अच्छी अपडेट ये भी है कि आप लोगों का जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी के बारे में भी जानकारी दिया गया है। टोटल यहाँ पे 74 डिस्ट्रिक्ट में जो है वैकेंसी है। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी के बारे में, आपके ज़िले में कितनी वैकेंसी है इसकी जानकारी देंगे, इसमें क्वालिफिकेशन क्या होगी, इस, इसके साथ ही दोस्तों कैसे आपको फॉर्म को ऑनलाइन करना है, नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करना है, इसकी भी जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए आपको लेके चलते हैं चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं उत्तर प्रदेश कार्यालय महानिदेशक की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है, directorate of medical and health services Uttar Pradesh. ये दोस्तों वेबसाइट है D G M H U P dot government dot in website. और यहाँ पे आप लोग नीचे आओगे, लेटेस्ट न्यूज़ वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ पे देखोगे लेटेस्ट न्यूज़ का ऑप्शन शो कर रहा है, यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। जैसे कि आप लोग देखोगे तो यहाँ पे ही नोटिफिकेशन की जानकारी जो है पब्लिश की गई है। तो दोस्तों, आपको बिल्कुल जैसे ही वेबसाइट ओपन होगी आपको लेटेस्ट न्यूज़ वाले पेज पर आना है। यहाँ पे आओगे तो ये देख सकती हो walk in interview for doctors specialist, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, यानी कि नंबर सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। Walk in interview for doctors specialist वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करोगे नई पेज ओपन हो जाएगी। ये आप लोग देख सकते हो online application for walk in interview page है। और यहाँ पे देखोगे तो online application walk in interview for doctors specialist department of health and family welfare Uttar Pradesh. तो department of health and family welfare Uttar Pradesh में ये वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पे देखोगे डिस्ट्रिक्ट लिस्ट ऑफ वैकेंसीज, तो डिस्ट्रिक्ट लिस्ट दिया गया है वैकेंसीज का, इसे डाउनलोड करके डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी के बारे में जानकारी ले सकते हो। बाकी नीचे आओगे तो न्यू अप्लीकेंट, अगर आप लोग न्यू अप्लीकेंट हो तो न्यू अप्लीकेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रजिस्टर करिए। इसके बाद आप लोग जो है लॉगिन करके फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। डेंटल और बी ओ एम एस के वॉक इन इंटरव्यू में प्रतिभाग नहीं कर सकते हैं। तो जो डेंटल है और बी ओ एम एस है वे लोग जो हैं इंटरव्यू में प्रतिभाग नहीं कर सकते हैं। बाकी सभी जो है इंटरव्यू यहाँ पे दे सकते हैं। अब कौन कौन से लोग यहाँ पे इंटरव्यू देंगे उसके लिए यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे जानकारी दी गई है, letter for portal open regarding fresh application process from 10 August 2023 to 25 August 2023। तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे Full Notification इसी पेज पर आपकी मिलने वाली है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए ये लेटर है कार्यालय महानिदेशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं उत्तर प्रदेश लखनऊ, दिनांक 8 अगस्त 2023। पत्र संख्या इंटरव्यू वॉक इन इंटरव्यू होगा 1038 इसका पत्र संख्या है। कार्यालय ज्ञापन है। पी एम एच एस संवर्ग में एम बी बी एस विशेषज्ञ चिकित्सा अधिकारियों की नियुक्ति साक्षात्कार वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से करते हुए उन्हें विभिन्न जनपदों में तैनात किया जाता है। शासन के चिकित्सा अनुभाग टू द्वारा जारी शासन आदेश संख्या है एवं शासन आदेश संख्या ये नोट कर लेना। इसमें बताया जा रहा है कि इसके अधीन नवीन चिकित्सकों का चयन किए जाने हेतु दिनांक 10 अगस्त 2023 से 25 अगस्त तक ऑनलाइन वेबसाइट पर आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। अतः वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से एम बी बी एस विशेषज्ञ नवीन चिकित्सकों का चयन किए जाने हेतु वेबसाइट पर जो है 10 अगस्त से 25 अगस्त तक वेबसाइट जो है पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। Doctor Raja Ganpati R I A S निदेशक प्रशासन। बिल्कुल ऑफिशियली नोटिस है, यहाँ पे जानकारी दी गई है। पी एम एच एस संवर्ग के अंतर्गत जो है ये नियुक्तियाँ यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से की जाएंगी, जिसमें एम बी बी एस यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और इसके बाद जो है ये आप लोग चेकआउट जरूर कर लेना। नीचे आओगे तो शासन आदेश दिनांक 22 जून 2017 के अंतर्गत प्रदेश में वॉक इन इंटरव्यू के द्वारा विशेषज्ञ एम बी बी एस चिकित्सकों का जनपदवार डिटेल्स जो है जारी किया गया है। 7 अगस्त यहाँ पे डेट है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट नेम दिया गया है नंबर 2 में और डिस्ट्रिक्ट वाइज एंड इसमें देखोगे टोटल कितनी वैकेंसीज है एंड टोटल कितनी वैकेंसीज की जानकारी है। आगरा में जो है 15 वैकेंसी है, अलीगढ़ में देखोगे तो 14 वैकेंसी है, अम्बेडकर नगर में 9 वैकेंसी है, अमेठी में 5 वैकेंसी, अमरोहा में 12 वैकेंसी, औरैया में 12 वैकेंसी, अयोध्या में 10 वैकेंसी, आजमगढ़ में 19 वैकेंसी है। बागपत में देखोगे तो 20 वैकेंसी, बलिया में 15 वैकेंसी, बलरामपुर में 13 वैकेंसी है, बांदा में 12 वैकेंसी है, बाराबंकी में 6 वैकेंसी है, बरेली में 16 वैकेंसी, बस्ती में 17 वैकेंसी है। एंड भदोही में देखोगे तो 6 वैकेंसी, बिजनौर में 20 वैकेंसी है, बदायूं में दोस्तों 17 वैकेंसी है, बुलंदशहर में 21 वैकेंसी है, चित्रकूट में 19 वैकेंसी, देवरिया में 22 वैकेंसी, एटा में सेवन सॉरी 13 वैकेंसी है, इटावा में 14 वैकेंसी, फर्रुखाबाद में 11 वैकेंसी है, फतेहपुर में 5 वैकेंसी है। एंड फिरोजाबाद में देखोगे तो 10 वैकेंसी है, गौतम बुद्ध नगर में 7 वैकेंसी, गाजीपुर में 20 वैकेंसी, गाजियाबाद में 8 वैकेंसी, गोंडा में 24 वैकेंसी, गोरखपुर में 16 वैकेंसी, हमीरपुर में 14 वैकेंसी है, हापुड़ में 10 वैकेंसी है, हरदोई में 11 वैकेंसी है और थर्टी सिक्स नंबर है, हाथरस में सेवन वैकेंसी है, जालौन में टेन वैकेंसी, जौनपुर में फोर्टीन वैकेंसी है, झांसी में फिफ्टीन वैकेंसी है, कन्नौज में सेवन वैकेंसी है, कानपुर देहात में एट वैकेंसी, कानपुर नगर में एट वैकेंसी, कासगंज में सिक्स वैकेंसी है और कौशाम्बी में ट्वेल्व वैकेंसी है, कुशीनगर में इलेवन वैकेंसी है, सेवनटीन वैकेंसी लखीमपुर खीरी में है, ललितपुर में टेन वैकेंसी, लखनऊ में इलेवन वैकेंसी, महाराजगंज में एट वैकेंसी है, महोबा में six vacancy, five vacancy, Mainpuri में, मथुरा में सेवन वैकेंसी, मऊ में टू वैकेंसी है, मेरठ में और मिर्ज़ापुर में नाइन वैकेंसी है एंड मुरादाबाद में भी नाइन वैकेंसी है, बाकी मुजफ्फरनगर में ट्वेल्व वैकेंसी है, पीलीभीत में नाइन वैकेंसी, प्रतापगढ़ में टेन वैकेंसी, प्रयागराज में नाइन वैकेंसी, रायबरेली में सिक्सटीन वैकेंसी है, रामपुर में एट वैकेंसी है एंड फिफ्टीन वैकेंसी सहारनपुर में, संभल में सिक्सटीन वैकेंसी, संत कबीर नगर में एट वैकेंसी है, शाहजहाँपुर में फोर्टीन वैकेंसी, शामली में फोर्टीन वैकेंसी, श्रावस्ती में एट वैकेंसी है, सिद्धार्थनगर में फोर्टीन वैकेंसी है, सीतापुर में फोर वैकेंसी है, सोनभद्र में ट्वेंटी वन वैकेंसी है, सुल्तानपुर में इलेवन वैकेंसी है, उन्नाव में इलेवन वैकेंसी है, वाराणसी में नाइन वैकेंसी है और इस तरीके से टोटल eight hundred seventy two vacancy निकाली गई है, जिसका वॉक इन इंटरव्यू के बेस पर सिलेक्शन होगा। और यह विशेषज्ञ एमबीबीएस की यहाँ पे विशेषज्ञ एमबीबीएस चिकित्सकों की वैकेंसी निकाली गई है। और ये दोस्तों जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, कार्यालय महानिदेशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं उत्तर प्रदेश से जारी की गई है। तो उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों में जो है पीएमएचएस संवर्ग में जो है यह तैनाती यहाँ पे होने वाली है। Thank you दोस्तों, आप लोग जो है 25 अगस्त तक ऑनलाइन मोड में फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। धन्यवाद।